दोस्तों, अगर आप भी SHARE MARKET में कोई भी कंपनी के शेयर को लंबे समय के लिए खरीदना चाहते हो ना, लॉन्ग टाइम के लिए खरीदना चाहते हो, तो उस कंपनी का Fundamental Analysis करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कंपनी का Fundamental Analysis करना यानी कि उस कंपनी का बिजनेस को एनालिसिस करना और उस कंपनी का अलग-अलग रेशियो को एनालिसिस करना, जैसे कि P ratio, PB ratio, book value को एनालिसिस करना। तो अगर आप भी SHARE MARKET में एकदम नया हो और आपको बिल्कुल अंदाज़ा नहीं है, बिल्कुल नॉलेज नहीं है इन सारा रेशियोज़ के बारे में, तो आज की इस वीडियो में हम बिल्कुल आसान भाषा में ये सारा रेशियोज़ के बारे में समझेंगे। अगर आप ये सारा रेशियो को बारीकी से समझ जाते हो ना, तो Fundamental Analysis करने में आप एक्सपर्ट बन जाओगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है, तो चलिए करते हैं इस नॉलेजेबल वीडियो की शुरुआत। तो सबसे पहले शुरू करते हैं मार्केट कैप से। आखिर ये मार्केट कैप का मतलब क्या होता है? देखिए, किसी भी कंपनी का मार्केट कैप का मतलब ये होता है कि उस कंपनी का टोटल वैल्यू कितना है। अगर आपको किसी भी कंपनी को पूरा खरीद लेना है तो उस कंपनी को पूरा खरीदने में आपको टोटल कितना रुपया देना पड़ेगा, उस कंपनी को पूरा खरीदने में आपको टोटल कितना अमाउंट देना पड़ेगा, उस अमाउंट को ही बोला जाएगा उस कंपनी का मार्केट कैप। समझ में आ रहा है कि नहीं? मार्केट कैप निकालने का एक फॉर्मूला भी है। कंपनी का total number of share into company का करंट शेयर प्राइस को अगर आप इंटू कर दोगे तो उस कंपनी का मार्केट कैप निकल जाएगा। फॉर एग्जांपल, एक राम नाम का कंपनी है और उस राम नाम का कंपनी का करंट शेयर प्राइस है हंड्रेड रुपीज़ और उस राम नाम का कंपनी का टोटल नंबर ऑफ शेयर है दस करोड़। तो current share price hundred rupees, total number of share दस करोड़, तो इंटू करोगे तो कितना निकलेगा, एक हज़ार करोड़, यानी कि एक हज़ार करोड़ उस राम नाम का कंपनी का मार्केट कैप हो जाएगा। समझ गए? तो मार्केट कैप का मतलब क्या होता है कि कंपनी का टोटल वैल्यू कितना है। उसके बाद समझते हैं पीई रेशियो को। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए, इसको ऐसे समझो कि मान लीजिए ये लैपटॉप है और इस लैपटॉप का प्राइस है सत्तर हज़ार रुपया। एग्जाम्पल दे रहा हूँ। मान लीजिए इस लैपटॉप का दाम है सत्तर हज़ार रुपया और इसी लैपटॉप को मैं दुकान में ख़रीदने जाता हूँ और दुकानदार मेरे से पाँच लाख रुपया मांगता है। तो मैं उस दुकानदार को पकड़ूंगा ना ऐसे कंडीशन में कि भैया इस लैपटॉप का दाम है सत्तर हज़ार रुपया और आप मेरे से पाँच लाख रुपया क्यों मांग रहे हो। क्यों मैं पकड़ पाऊंगा उस दुकानदार को? क्योंकि मुझे इस लैपटॉप का रियल वैल्यू पता था, मुझे इस लैपटॉप का वैल्यू पता था कि इस लैपटॉप का प्राइस तो सत्तर हज़ार रुपया है, इसलिए मैं उस दुकानदार को पकड़ पाऊंगा कि भैया इस लैपटॉप का वैल्यू कम है और आप मेरे से ज़्यादा मांग रहे हो। इतना बस समझ गए। अच्छा, अब यही चीज़ अगर SHARE MARKET में हो, SHARE MARKET में काफ़ी सारा कंपनी रहता है, काफ़ी सारा कंपनी का अलग-अलग शेयर प्राइस रहता है। तो अगर आपको किसी कंपनी के शेयर को खरीदना है तो आपको कैसे पता चलेगा कि इस कंपनी का वाकई में इतना वैल्यू है या फिर नहीं है?
नहीं समझे बात? ध्यान से समझना। देखिए, मान लीजिए एक कंपनी है, उस कंपनी का एक शेयर का प्राइस है हज़ार रुपया। तो हज़ार रुपया देकर उस कंपनी के शेयर को आप खरीदोगे, क्या वाकई में उस कंपनी का हज़ार रुपया वैल्यू है या फिर हज़ार से वैल्यू और कम है या फिर हज़ार से वैल्यू और ज़्यादा है? आपको कैसे पता चलेगा कि वाकई में उस कंपनी का एक शेयर का प्राइस हज़ार रुपया उतना वैल्यू है? तो वैल्यू को पहचानने के लिए ही पीई रेशियो बना है। पीई रेशियो से आप ये पता लगा सकते हो कि कंपनी के शेयर का प्राइस महंगा मिल रहा है या फिर उस कंपनी के शेयर का प्राइस सस्ता मिल रहा है। कैसे पता करोगे, आओ समझते हैं। तो जनरली ऐसा माना जाता है कि अगर किसी कंपनी का पीई रेशियो 20 या फिर 20 से कम हो तो वो एक अच्छा माना जाता है। Point number one. Point number two ये है कि अगर आपको किसी कंपनी का पीई रेशियो को चेक करना है तो उस कंपनी का इंडस्ट्री पीई के साथ उस कंपनी का पीई को आपको कंपेयर करके देखना पड़ेगा। इसको कैसे चेक किया जाता है उसको देखिए। यहाँ पे आप देख सकते हो विप्रो जो कंपनी है उस कंपनी का पीई रेशियो है 21 और विप्रो कंपनी का जो इंडस्ट्री पीई है वो है 30। अब ये इंडस्ट्री पीई क्या होता है उसको थोड़ा सा समझ लो। विप्रो कंपनी आईटी सेक्टर से बिलोंग करती है, तो आईटी सेक्टर की बाकी जितना भी कंपनियां हैं वो सारा कंपनियों का पीई का एक एवरेज, उसी एवरेज को यहाँ पे बोला जाता है इंडस्ट्री पीई। यानी कि आईटी सेक्टर की बाकी कंपनियों का पीई रेशियो है 30 और ये विप्रो कंपनी का पीई रेशियो है 21। तो इससे आप क्या समझ रहे हो कि बाकी कंपनियों से इस कंपनी का जो पीई रेशियो है वो कम है, यानी कि इसका जो वैल्यू है वो आपको ठीक-ठाक रेट में मिल रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं? अब अगर किसी कंपनी का पीई रेशियो काफ़ी ज़्यादा है तो इसका मतलब ये भी नहीं होता कि वो कंपनी ख़राब हो गया, बर्बाद हो गया, ऐसा भी नहीं है। अगर किसी कंपनी का पीई रेशियो बहुत ज़्यादा रहता है, इसका मतलब मार्केट को लग रहा है कि वो कंपनी आने वाले समय में काफ़ी अच्छा करेगा, इसीलिए उस कंपनी का पीई रेशियो हाई रहता है। समझ में आ रहा है कि नहीं? और एक बात, अगर किसी कंपनी का पीई रेशियो हाई रहता है तो जब मार्केट में गिरावट होती है ना, तो जिन जिन कंपनियों का पीई रेशियो हाई रहता है उन उन कंपनियों को शेयर का प्राइस काफ़ी ज़्यादा गिरता है। इस बात का भी ध्यान रखना। मान लीजिए किसी कंपनी का पीई रेशियो काफ़ी ज़्यादा है तो अगर कभी मार्केट में गिरावट होगी तो बाकी शेयर तो गिरेगा ही गिरेगा, लेकिन जिन कंपनियों का पीई रेशियो हाई रहता है वो कंपनी थोड़ा सा ज़्यादा गिरता है। ऐसा पास्ट में काफ़ी बार देखा गया है। समझ गए? तो पीई रेशियो का मतलब ये होता है कि प्राइस टू अर्निंग रेशियो, यानी कि अगर आपको ये समझना है कि वो शेयर सस्ता मिल रहा है या फिर महंगा मिल रहा है तो पीई रेशियो को चेक करके आप इसको पता लगा सकते हो। अब हम समझते हैं बुक वैल्यू का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पर मैंने रिलायंस इंडस्ट्री शेयर को ओपन कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो रिलायंस इंडस्ट्री का फिलहाल एक शेयर का प्राइस चल रहा है लगभग पच्चीस सौ रुपया और रिलायंस का फिलहाल बुक वैल्यू चल रहा है ग्यारह सौ दस रुपया। तो आखिर ये बुक वैल्यू का मतलब क्या होता है? देखिए, फॉर एग्जाम्पल, अगर रिलायंस इंडस्ट्री जो कंपनी है वो रातों रात बंद हो जाती है तो आपको पर शेयर पर ग्यारह सौ दस रुपया मिलेगा। इसी को बोला जाता है बुक वैल्यू। रिलायंस का बुक वैल्यू कितना है? ग्यारह सौ दस रुपया। तो अगर फ्यूचर में या फिर आज के डेट में रातों रात रिलायंस इंडस्ट्री कंपनी बंद हो जाती है तो आपको पर शेयर पर ग्यारह सौ दस रुपया मिलेगा। इसी को बोला जाता है बुक वैल्यू। समझ गए बात? उसी तरह पीबी रेशियो का मतलब क्या होता है? तो पीबी रेशियो का मतलब ये होता है कि current share price divided by book value. तो यहाँ पर करंट शेयर प्राइस है रिलायंस इंडस्ट्री का पच्चीस सौ तिरासी डिवाइडेड बाई बुक वैल्यू कितना है ग्यारह सौ दस, तो डिवाइड करोगे तो निकलेगा टू पॉइंट थर्टी फाइव, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो पीबी रेशियो का मतलब ये होता है कि दो रुपया पैंतीस रुपया लगाकर आपको एक रुपया मिल रहा है, यही दर्शा रहा है पीबी रेशियो में। तो अब पीबी रेशियो कितना होना सही है? तो पीबी रेशियो जितना ज़्यादा कम हो उतना ही अच्छा होगा आपके लिए, एक हो दो हो तो काफ़ी अच्छा है। पॉइंट नंबर वन। और बुक वैल्यू कितना होना अच्छा है? बुक वैल्यू जितना ज़्यादा हो उतना ही अच्छा है, क्योंकि कंपनी अगर बाई चांस कभी डूब जाती है तो जितना बुक वैल्यू होगा उतना पर शेयर आपको मिल जाएगा। समझ गए? तो बुक वैल्यू भी आपने समझ लिया, पीबी रेशियो भी आपने समझ लिया। उसके बाद समझते हैं डेट टू इक्विटी रेशियो। इस रेशियो से आप ये पता लगा पाओगे कि किसी भी कंपनी के ऊपर आखिर कर्ज कितना है। इस रेशियो को निकालने का फॉर्मूला ये है कि total debt divided by total equity, यानी कि कंपनी के ऊपर कितना कर्ज है डिवाइडेड बाय कंपनी का शेयर होल्डर का कितना टोटल पैसा लगा है, इसको अगर आप डिवाइड कर दोगे तो डेट टू इक्विटी रेशियो निकल जाएगा। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। देखिए, मान लीजिए एक राम नाम का कंपनी है और उस राम नाम का कंपनी का शेयर होल्डर का पैसा मान लीजिए उसमें सौ करोड़ रुपया लगा है और उस राम नाम का कंपनी ने बाहर से डेढ़ सौ करोड़ का लोन लिया है। तो डेढ़ सौ करोड़ का लोन और टोटल शेयर होल्डर का पैसा लगा है सौ करोड़, तो डेढ़ सौ करोड़ डिवाइडेड बाई सौ करोड़ कितना निकलेगा? वन पॉइंट फाइव। यानी कि राम नाम का कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो कितना निकला? वन पॉइंट फाइव। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि इस कंपनी में अगर शेयर होल्डर का पैसा एक रुपया लगा है तो इसका 1.5 टाइम्स पैसा कंपनी ने बाहर से कर्ज लिया है। कंपनी के ऊपर अगर शेयर होल्डर का पैसा एक रुपया लगा है तो 1.5 टाइम्स पैसा कंपनी ने बाहर से लोन लिया है। समझ रहे हो बात? यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो रिलायंस इंडस्ट्री का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 0.42 है, यानी कि कंपनी का शेयर होल्डर का पैसा अगर एक रुपया लगा है तो कंपनी ने 0.42 रुपया कंपनी ने बाहर से कर्ज लिया है। उसी तरह यहाँ पे आप देख सकते हो भारती एयरटेल जो है तो इसका डेट टू इक्विटी रेशियो है 2.81, यानी कि कंपनी का शेयर होल्डर का पैसा अगर एक रुपया लगा है तो 2.81 रुपया कंपनी ने बाहर से कर्ज लिया है, काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पर देखा जाए तो डेट टू इक्विटी रेशियो जितना कम हो उतना अच्छा है, कर्ज जितना कम रहेगा उतना ही कंपनी के लिए अच्छा होगा।
ताकि कंपनी का ब्याज ज़्यादा चुकाना ना पड़े, और ब्याज अगर चुकाना नहीं पड़ेगा तो कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ेगा। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो डेट टू इक्विटी रेशियो अगर कम हो, एक से कम हो, तो ये काफ़ी अच्छा माना जाता है। अब समझते हैं डिविडेंड का मतलब आखिर क्या होता है। उससे पहले थोड़ा बता दूं कि SHARE MARKET में इन्वेस्ट करने के लिए आपके पास एक अच्छा डीमेट अकाउंट होना चाहिए। तो हमने कुछ अच्छे अच्छे ब्रोकर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे दिया है। इसके अलावा अगर आप भी SHARE MARKET को पूरा एक्सपर्ट लेवल तक सीखना चाहते हो ना, तो हमने बिल्कुल फ्री में 10 वीडियो का एक Playlist बनाया है। जिन 10 वीडियो को अगर आप देख लेते हो ना, तो आपको भी SHARE MARKET का एक्सपर्ट लेवल वाला नॉलेज मिल जाएगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप उस 10 वीडियो का Playlist को भी देख सकते हो, उस Playlist का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो चलिए समझते हैं डिविडेंड का मतलब आखिर क्या होता है। जब भी आप किसी कंपनी का Fundamental Analysis करते हो तो वहां पर एक ऑप्शन रहता है डिविडेंड यील्ड का। इसका मतलब क्या होता है, देखिए डिविडेंड का मतलब ये होता है कि प्रॉफिट का हिस्सा। कुछ कुछ ऐसा कंपनी होती है जो कंपनी प्रॉफिट कमाती है और उस प्रॉफिट का थोड़ा सा हिस्सा अपने शेयर होल्डर में बांट देती है और उसी को बोला जाता है डिविडेंड। ये हर कंपनी नहीं बांटती है, कुछ कुछ कंपनी रहती है जो कंपनी प्रॉफिट कमाती है और प्रॉफिट का थोड़ा मोड़ा हिस्सा शेयर होल्डर में बांट देती है, उसी को बोला जाता है डिविडेंड। और कुछ कुछ कंपनी जब प्रॉफिट कमाती है वो प्रॉफिट अपने ग्रोथ के लिए इस्तेमाल करती है, वो भी सही है। तो कुल मिलाकर देखा जाए कि अगर कोई कंपनी डिविडेंड दे रही है वो भी सही है, और अगर कोई कंपनी डिविडेंड नहीं दे रही है, वो डिविडेंड का पैसा अपने ग्रोथ के लिए इस्तेमाल कर रही है, वो भी सही है। तो डिविडेंड से उतना फर्क नहीं पड़ना चाहिए। हाँ, आप इतना समझ सकते हो कि अगर कोई कंपनी ज़्यादा डिविडेंड दे रही है शेयर होल्डर को, तो कहीं ना कहीं वो कंपनी का प्रॉफिट भी हाई है, प्रॉफिट अच्छा कमा रही है, इसीलिए वो अपने शेयर होल्डर में डिविडेंड दे रही है, तो कहीं ना कहीं अच्छा संकेत है। उसके बाद समझते हैं Roe ratio को। इसका मतलब ये होता है कि कंपनी जितना भी नेट प्रॉफिट कमा रही है, कंपनी जितना भी प्रॉफिट कमा रही है, उस प्रॉफिट पे कंपनी अपने टोटल शेयर होल्डर के पैसों पे कितना परसेंट रिटर्न कमा कर दे रही है, उसी रेशियो को बोला जाता है रिटर्न ऑन इक्विटी रेशियो, यानी कि ROE ratio. ध्यान से समझना, कंपनी जितना भी प्रॉफिट कमा रही है उस प्रॉफिट से कंपनी अपने टोटल शेयर होल्डर के पैसों पे कितना परसेंट रिटर्न कमा कर दे रही है, उसी रेशियो को बोला जाता है रिटर्न ऑन इक्विटी रेशियो। इसका निकालने का फॉर्मूला ये है कि कंपनी का net income divided by share holder holder equity अगर आप करोगे तो कंपनी का ROE ratio निकल जाएगा। तो जिस कंपनी का ROE ratio जितना ज़्यादा है उस कंपनी के लिए उतना ही अच्छा होता है। उसके बाद Eps ratio को समझते हैं। Eps का मतलब ये होता है अर्निंग पर शेयर। इसका नाम से ही आप समझ चुके होंगे, इसका मतलब ये होता है कि कंपनी अपने पर शेयर पर कितना कमा कर दे रही है, इसी को बोला जाता है अर्निंग पर शेयर। समझ गए बात? ईपीएस निकालने का फॉर्मूला ये होता है कि कंपनी का net income divided by company का टोटल नंबर ऑफ शेयर, अगर आप डिवाइड करोगे तो कंपनी का ईपीएस रेशियो निकल जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे, यहाँ पर आप देख सकते हो कि रिलायंस इंडस्ट्री का फिलहाल एक शेयर का प्राइस है पच्चीस सौ रुपया लगभग, तो और रिलायंस का ईपीएस वैल्यू कितना है एक सौ एक रुपया। यानी कि देखा जाए कि रिलायंस अपना पर शेयर पे एक सौ रुपया, एक सौ एक रुपया कमा कर दे रही है। शेयर का प्राइस है पच्चीस सौ रुपया, यानी कि हर पच्चीस सौ रुपया पर रिलायंस एक सौ एक रुपया कमा कर दे रही है। ईपीएस रेशियो इसी को बोला जाता है। तो आशा करता हूँ Fundamental Analysis के ऊपर आज का ये मास्टर क्लास आपको बहुत पसंद आया होगा। लेकिन सिर्फ Fundamental Analysis करने से ही आपको SHARE MARKET में प्रॉफिट होगा, इतना भी आसान नहीं है। तीन ऐसा सीक्रेट है, तीन ऐसा नियम है, ये तीन नियम को अगर आप जान लेते हो ना, समझ लेते हो ना, तो ये तीन नियम आपको SHARE MARKET की जर्नी में काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकता है। तो अगर आपको भी वो तीन सीक्रेट को जानना है, तीन नियम को जानना है, तो ये लेफ्ट वाली वीडियो पे क्लिक कर देना, मैं आपसे वहीं पर मिलता हूँ।